Students, आज की इस वीडियो में हम समझेंगे My Mother एट 66 के Important Questions and Answers. इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको इस पोम को डिटेल में एक्सप्लेन कराया था। I hope आपने उस वीडियो को देखा होगा तो आप जान गए होंगे कि ये जो My Mother एट 66 हमारी फर्स्ट पोम है, इसमें क्या कुछ स्टोरी है, क्या कुछ इस पोम में बताया गया है। तो चलिए आज हम इस वीडियो को शुरू करते हैं और सारे ही Important Questions को और उनके आंसर्स को डिटेल में समझते हैं। सो गाइस, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, what is the kind of pain and ache that the poet feels. तो ये रहा हमारा पहला question, what is the kind of pain and ache that the poet feels. इसका मतलब ये है कि किस तरह का दर्द और पीड़ा पोइटेस महसूस करती है। तो अब आपने इस स्टोरी को रीड किया होगा तो आपको पता होगा कि किस तरह का दर्द या फिर हम कह सकते हैं कि पीड़ा, जो दुख रहता है उस पोइट को महसूस होता है। तो देखिए इसका आंसर कुछ इस तरह से बनेगा, the poetess becomes very emotional and sad to see her mother who has grown old and pale. तो पहले हम इसको समझ लेते हैं। The poetess becomes very emotional, तो जो पोइटेस है वो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हो जाती है एंड सैड हो जाती है, दुखी हो जाती है टू सी हर मदर, अपनी मदर को देखकर, who has grown old and pale, जो कि बूढ़ी हो चुकी है और कलरलेस हो चुकी है। तो पूरी जो लाइन है इसका मतलब ये है कि पोइटेस अपनी मदर को देखकर बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हो जाती है, भावुक हो जाती है जब वो बहुत ज़्यादा ओल्ड हो चुकी हैं और उनका जो चेहरे का कलर है वो फीका पड़ चुका है, मतलब कि चेहरे पर वो ग्लो नहीं है, वो एनर्जी नहीं है जो जवानी में एनर्जी होती है। इस वजह से पोइटेस अपनी मदर को देखकर इमोशनल और दुखी हो जाती हैं। आगे हम इसको रीड करेंगे, looking almost like a dead person. तो उनकी जो मदर है, पोइटेस की मदर, वो हमेशा डेड पर्सन की तरह लगती है, लगभग डेड पर्सन की तरह लगती है, जैसे कि कोई डेड बॉडी हो, ठीक है। She becomes worried to see her mother's condition, वो अपनी मदर की कंडीशन को देखकर बहुत ज़्यादा चिंतित हो जाती हैं, वरीड हो जाती हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर कुछ इस तरह से बनेगा जो मैंने आपको यहाँ पर बता दिया है। अब आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर इसकी पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा दी जाएगी। उसके लिए आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना होगा। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ही मिल जाएगी, ठीक है। तो पहले क्वेश्चन का आंसर हमने डिटेल में समझ लिया, जैसे क्वेश्चन था उसके आंसर को मैंने आपको वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेन करा दिया है। चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो गाइज ये रहा हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन सेकंड नंबर का, why are the young trees described as sprinting. तो जो यंग ट्रीज हैं उनको स्प्रिंटिंग क्यों डिस्क्राइब किया गया है पोएम में, ठीक है। स्प्रिंटिंग क्यों डिस्क्राइब किया, स्प्रिंटिंग का मतलब मैंने आपको बताया था फास्ट रनिंग, ठीक है। तो फास्ट रनिंग ये मतलब होता है। चलिए हम इसको देखते हैं कि क्यों ट्रीज को स्प्रिंटिंग डिस्क्राइब किया गया है पोएम में। सो गाइस हमारा आंसर कुछ इस तरह से बनेगा, the young trees are described as sprinting. ये तो हमने क्वेश्चन से ही लिया है, ठीक है। The young trees are described as sprinting. अब आपके आंसर की स्टार्टिंग यहाँ से होगी, because they are full of strength and they seem to be running because the poetess is driving, because they are full of strength. वो जो ट्रीज हैं, ट्रीज को यहाँ पर इसलिए स्प्रिंटिंग यूज़ किया गया है क्योंकि जो ट्रीज़ है वो फुल ऑफ स्ट्रेंथ, मतलब स्ट्रेंथ से भरे होते हैं, ठीक है, उनमें एक एनर्जी होती है। मतलब कि यहाँ पर ये एक कॉन्टेस्ट किया जा रहा है कि एक तरफ तो उनकी जो मदर है जो एनर्जी लेस हो चुकी हैं, जो काफ़ी ज़्यादा एजेड हो चुकी हैं, दूसरी तरफ इन ट्रीज़ के बारे में बताया जा रहा है कि जो रनिंग कर रहे हैं, मतलब कि दौड़ते हुए ट्रीज़ बताया जा रहा है जो कि पूरी तरह से एनर्जी से भरे हुए हैं और स्ट्रेंथ से भरे हुए हैं, ठीक है। इसके बाद आगे हम इसको रीड करेंगे। And they seem to be running, मतलब कि वो दौड़ते हुए दिखते हैं because the poetess is driving. तो एक्चुअल में ये इल्यूजन होता है, ट्रीज हमें दौ-, दौड़ते हुए दिखते हैं और जो पोइटेस है, पोइटेस क्या कर रही है भाई, ड्राइविंग कर रही है। तो जब पोइटेस ड्राइविंग कर रही है तो पोइटेस आगे की तरफ जा रही है, तो फॉरवर्ड जा रही है, और वो जो ट्रीज़ हैं ऐसा लगता है कि वो बैकवर्ड डायरेक्शन में जा रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर स्प्रिंटिंग वर्ड यूज़ किया गया है पोइट के द्वारा पोम में। क्लियर है ना? तो इस आंसर को भी आप लर्न कर लीजिएगा। उससे पहले आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना होगा तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, या फिर पीडीएफ तो आपको मिल ही जाएगी, ठीक है। तो ये हमारा आंसर बनेगा। एक बार फिर से मैं रीड करके बता देता हूँ। The young trees are described as sprinting because they are full of strength and they seem to be running because the poetess is driving. Clear है? चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा थर्ड नंबर का क्वेश्चन है। सो गाइस, जितने भी क्वेश्चन आपको बताए जा रहे हैं सारे क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में ज़रूर पूछे जाएंगे, तो इनको आप अच्छे तरीके से लर्न कर लीजिएगा, उससे पहले आप इसको समझ लीजिए, ठीक है। सो गाइस, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, why is the poet brought in the image of the merry children spilling, spilling है ना, spilling out of their homes. Why is the poet brought, तो वो जो पोइट है वो in the image of the merry, merry children की इमेज अपनी पोएम में क्यों लेकर आती है, spilling out of their homes. तो ये जो वर्ड यूज़ करती है merry children spilling out of their homes, तो ये जो बच्चों की इमेज है वो अपनी आइज़ के सामने, अपनी आंखों के सामने क्यों लेकर आती है, इसको क्यों मेंशन किया गया है पोएम में, ठीक है। तो चलिए हम इसको समझते हैं। सो गाइस देखिए हमारा आंसर बनेगा the poetess is brought in the image of the merry children spilling out of their homes. तो यहाँ से तो यहाँ तक आपका पूरा का पूरा क्वेश्चन हो गया। अब आपका आंसर सिर्फ इतना बनेगा। अब इतने में देख लीजिए, because these happy children are a symbol of youth and energy, क्योंकि ये जो हैप्पी चिल्ड्रन है ये एक सिंबल है यूथ और एनर्जी का। तो यहाँ पर भी वही बात बताई जा रही है कि एक तरफ तो उनकी जो मदर हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा एजेड हो गई हैं, मतलब एजिंग मदर हैं, और दूसरी तरफ ये हैप्पी चिल्ड्रन है, तो ये किस चीज़ का सिंबल है, ये यूथ का और एनर्जी का सिंबल है। तो यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि टाइम कितनी तेज़ी से गुजर, गुजरता है, कितनी तेज़ी से टाइम पास होता चला जाता है कि हम पता भी नहीं चलता, धीरे धीरे हम जवान, जवान मतलब बच्चे से बड़े होते हैं, जवान होते हैं, उसके बाद बूढ़े हो जाते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर एक कॉन्ट्रास्ट किया जा रहा है कि एक तरफ उनकी जो मदर है, पोइट की जो मदर है जो कि बहुत ही ज़्यादा एजेड हो गई हैं, 66 की हो गई हैं, और दूसरी तरफ ये जो चिल्ड्रन के बारे में बात की जा रही है हैप्पी चिल्ड्रन, वो पूरी तरह से a symbol of youth and energy, मतलब एनर्जी से भरे हुए हैं, ठीक है। तो ये इसका आंसर होगा, the poetess has brought in the image of fairy children spilling out of their homes because these happy children are a symbol of youth and energy, ठीक है। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। सो स्टूडेंट हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, why has the mother been compare to the late winter's moon. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में ज़रूर पूछा जाएगा ये आपका, ठीक है। Why has the poet Why has the mother been compare to the late winter's moon? तो मदर को लेट विंटर्स मून से क्यों कंपेयर किया गया है, मदर की लेट विंटर्स मून से क्यों तुलना की गई है, ठीक है। लेट विंटर्स मून है यहाँ पे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आंसर कैसे बनेगा। तो स्टार्टिंग हम यहीं से करेंगे। The mother has been compare to the late winter's moon, ये तो आपका क्वेश्चन है। आंसर यहाँ से बिकॉज से शुरू होगा, तो जब भी क्वेश्चन वाई से स्टार्ट होता है तो आंसर में बिकॉज ज़रूर आता है। Because late winter's moon loses its shining and becomes dim like her mother, क्योंकि जो लेट विंटर्स मून रहता है वो अपनी शाइनिंग को खो देता है। क्योंकि देखिए फोग होता है, फोग की वजह से जो विंटर्स में जो मून निकलता है तो पूरी तरह से, अ, उसकी जो शाइनिंग है वो नहीं हो पाती, हंड्रेड परसेंट वो शाइन नहीं हो पाता है बिकॉज ऑफ, अ, फोग, ठीक है। एंड बिकम्स डिम, मतलब कि वो डिम पड़ जाता है, उसकी जो लाइट है, उसकी जो रोशनी है वो डिम हो जाती है लाइक हर मदर, जिस तरह से वो जो मदर है वो एजेड होने की वजह से, काफ़ी ज़्यादा एजेड होने की वजह से, और उनके चेहरे का जो ग्लो है वो ख़त्म हो गया है, उनके चेहरे की जो चमक है वो चमक ख़त्म हो गई है, क्योंकि चेहरा जो है वो पीला सा पड़ गया है, कलरलेस हो गया है, इसलिए यहाँ पर पेल वर्ड भी यूज़ किया गया था। ये इसलिए कंपेयर किया गया है कि लेट विंटर्स मून से मदर को कंपेयर किया गया है कि जिस तरह से लेट विंटर्स का जो मून रहता है उसकी शाइनिंग कम हो जाती है, वो डिम पड़ जाता है, जैसे कि मदर की जो चेहरे की जो चमक है, उनके चेहरे का जो ग्लो है वो कम पड़ गया है, वो जो एनर्जी चेहरे पे दिखना चाहिए वो एनर्जी नहीं दिख रही है, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हुआ। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि आपका फिफ्थ नंबर का है। सो गाइस हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, why do the parting words of the poet and her smile signify. तो वो जो पार्टिंग वर्ड्स हैं और स्माइल सिग्निफाई, इसको सिग्निफाई करिए कि जो पोइट के पार्टिंग वर्ड्स हैं उन्हें सी you soon अम्मा कहा था और मुस्कुराई थी, तो इसको सिग्निफाई करना है। तो देखिए आंसर कैसे बनेगा। The parting words of the poet in her smile show her positive attitude. तो वो जो पार्टिंग वर्ड्स हैं और पोइट ने जो स्माइल करी थी लास्ट टाइम में, स्माइल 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 लिखा था, तो ये शो करती है उसके पॉजिटिव एटीट्यूड को, मतलब कि पूरी तरह से वो निगेटिव नहीं है, इमोशनल हो रही है, लेकिन उसके अंदर इतना तो कॉन्फिडेंस है, इतनी एनर्जी है कि वो पॉजिटिव एटीट्यूड को वहाँ पर शो कर पाए। She overcomes her pain and fear, वो अपने पेन को, अपने दर्द को और अपने डर को ओवरकम्स करती है, मतलब कि उनको काबू में करती है, उस पर कंट्रोल करती है, ठीक है। She overcomes her pain and fear, तो वो अपने दर्द को और अपने डर को ओवरकम्स करती है, उस पर काबू पाती है। Assure herself and her mother that they would meet again, इस चीज़ को एश्योर करती है कि वो अपनी मदर से जल्दी ही मिलेगी, ठीक है, जल्दी ही क्या करेगी, मिलेगी। She is being very brave and courageous which is indicated by the use of repeat, repeat, repetition in the poem. Smile and smile and smile. तो देखिए she is being very brave, तो वो जो है बहुत ही ज़्यादा ब्रेव है और करेजियस है, जो कि इस चीज़ से इंडिकेट करती है, इस चीज़ को इशारा करती है कि जो वर्ड को वो रिपीट करती है स्माइल एंड स्माइल स्माइल, तो मतलब कि मुस्कुराती है, मुस्कुराती है, मुस्कुराती है। ये पोएम में जो वर्ड रिपीट हुए हैं तो इससे ये चीज़ शो होती है कि वो जो पोइटेस है वो बहुत ज़्यादा ब्रेव है और करेजियस है, उसके अंदर इतना साहस है, इतनी हिम्मत है जिससे कि वो डिपार्ट होते हुए एक हौसला रख सके, हिम्मत रख सके, ठीक है। चलिए अब मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ।
ये अब हम next question, where is the poetess going and who is with her. Poetess कहाँ जा रही हैं और उसके साथ कौन है? तो काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है। देखिए, the poetess is going to Cochin airport. Poetess जो है वो कोचिन एयरपोर्ट जा रही हैं from her mother's, from her parents home, अपने पेरेंट्स के घर से। Her mother is with her, उनकी मदर उनके बाजू में है। She is sitting beside her, वो उनके बाजू में बैठी हुई हैं। एंड डोजिंग, मतलब डोजिंग कर रही हैं, मतलब कि उनकी झपकी लग गई है, ऊँग रही हैं, उनको नींद आ गई है। विथ हर माउथ ओपन, और उनका जो माउथ है वो खुला हुआ है। Her face looks like a dead body's face, और उनका जो चेहरा है डेड बॉडीज़ के फेस की तरह से लग रहा है मदर का, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है आपका, ये रहा आपके सामने। What was the poet's childhood fear? Poets का बचपन का डर क्या है? The poet felt that her mother would leave her one day. तो पोइट ये महसूस करती है कि उनकी जो मदर है वो एक दिन उसको छोड़कर चली जाएंगी। It is a fear of insecurity, तो ये इनसिक्योरिटी का, असुरक्षा का डर है। That every child feels when its mother is not around. तो हर एक बच्चे को ये डर होता है जब उसकी मदर उसके आसपास नहीं होती है, कहीं नज़र नहीं आती है। जैसे कहीं मेले में जाते हैं, कहीं घूमने जाते हैं, तो एक डर बना रहता है कि कहीं हम मेले में खो ना जाएँ, कहीं हम इस दुनिया की भीड़ में बिछड़ ना जाएँ, खो ना जाएँ। ये डर बच्चे को बना रहता है, इसलिए वो अपने पेरेंट्स के पास ही रहते हैं। तो ओवरऑल ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कि मैंने आपको My Mother at 66 poem के एक्सप्लेन करा दिए हैं। वर्ड टू वर्ड मैंने आपको एक्सप्लेन करा दिया, आप आपको समझ में आ गए होंगे। अगर आप इस वीडियो को एक दो बार देखते हैं तो आपको ये सारे क्वेश्चन के आंसर डिटेल में समझ में आ जाएंगे। तो बस आपको करना क्या है कि इनका स्क्रीनशॉट ले लेना है। यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो मैंने आपको प्रोसेस बता दी कहाँ आपको पीडीएफ मिलेगी, तो वहाँ से इसकी पीडीएफ को पिक कर लीजिएगा और इनको नोट कर लीजिएगा। इसके बाद आप इसकी स्टडी कीजिएगा, इनको लर्न कीजिएगा, क्योंकि आपके एग्जाम में इनमें से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, और यदि चैनल पर नए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लो, जिससे कि ये जो सीरीज स्टार्ट की गई है इसको कंटिन्यू रखा जाए और जल्दी ही नेक्स्ट टॉपिक को कवर कराया जाए, नेक्स्ट चैप्टर को एक्सप्लेन कराया जाए। पूरी 100% तैयारी हमारे चैनल के जरिए से आपकी इंग्लिश की कराई जाएगी, सारे टॉपिक्स को कवर कराया जाएगा। बस शर्त यह है कि आप हमारी वीडियोज़ को लाइक करा करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करा करो। Thanks for watching.